Hey guys, welcome to your channel ownpharmacy. तो गाइस आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं pharmaceutical organic chemistry सेकंड का previous year question paper जो कि ए के टी यू का है और ये है बीस इक्कीस का, ठीक है। तो बात करते हैं सेक्शन ए की। और देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात भी करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो आपको पास होने में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें ये टू मार्क्स के क्वेश्चन है सारे। फर्स्ट है इसमें डिफाइन एरोमेटिसिटी। <coughs> देखिए एरोमेटिसिटी आपने पढ़ा होगा फर्स्ट यूनिट में ही, एरोमेटिसिटी क्या है वो आपको डिस्क्राइब करना है, ठीक है। Why phenol is acidic, guys most important question है ये सेकंड वाला, why phenol is acidic, phenol acidic क्यों होता है। एंड थर्ड आता है why paranitroaniline is less basic than aniline. आपको इसमें कारण बताना है कि जो पैरानाइट्रोएनिलीन होता है वो एनिलीन से लेस बेसिक क्यों होता है, ठीक है। एंड फोर्थ है इसमें write the definition of R M value. R M value आपने पढ़ी होगी और फैट एंड ऑयल वाले चैप्टर में, तो आपको आर एम वैल्यू की डेफिनेशन बतानी है, ठीक है। आर एम वैल्यू टू नंबर में ही आती है ज़्यादातर। देन अगला है discuss the difference between drying and non drying oil with example. Guys इसमें डिफरेंस बताना है ड्राइंग ऑयल में और नॉन ड्राइंग ऑयल में, ठीक है। एंड नेक्स्ट है what do you understand by angle strain. Guys Baeyer strain theory आपने पढ़ी होगी, उसमें आपने पढ़ा होगा एंगल स्ट्रेन, तो एंगल स्ट्रेन बताना है वो क्या होता है, आप उससे क्या समझते हैं एंगल स्ट्रेन से, ठीक है। फिर है write the different conformation of ethane. Ethane के आपको डिफरेंट कॉन्फॉर्मेशन बताने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है illustrate the principle of saponification value. आपने सेपोनिफिकेशन वैल्यू पढ़ा होगा फैट एंड ऑयल वाले में ही, उसका आपको प्रिंसिपल बताना है ओनली, ठीक है। अगला है predict the structure and medical uses of D D T and naphthalene. तो गाइस ये कुछ कंपाउंड होते हैं हमारे ऑर्गेनिक में, ये जैसे डी डी टी हुआ, नेफ्थलीन हुआ, तो इसको आपको स्ट्रक्चर भी याद करके जाना है, मेडिसिनल यूजेस भी। And this is last question, what is banana bonding. तो गाइस आपने लास्ट वाले चैप्टर में पढ़ा होगा कोल्सन मोफेट थ्योरी, उसमें आपने बनाना बॉन्ड के बारे में पढ़ा होगा, तो वही बताना है इसमें, ठीक है। तो गाइस बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन, सेकंड मतलब सेक्शन बी की। तो इसमें पहला क्वेश्चन है explain the method of preparation and chemical reaction of phenol. Guys phenol बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है organic chemistry में, इसकी आपको method of preparation, physical properties और केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ के जाने हैं, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड है इसमें discuss in detail about the method of preparation, chemical reaction of naphthalene. ये देखिए जो ये हमारा पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन वाला चैप्टर है, इसमें मेनली तीन इंपॉर्टेंट है, नेफ्थलीन, फिनंथ्रीन, एंथ्रासीन। तो इनको आपको पूरा पढ़ लेना है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन पूरा। एंड नेक्स्ट है इसमें write in detail about the method of preparation and chemical reaction of cycloalkane. तो आपको इसमें मेनली साइक्लोएल्केन क्या, साइक्लोप्रोपेन के बारे में ही बताना है, उसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन और उसके केमिकल रिएक्शन। ये देखो कई दस नंबर में क्वेश्चन है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच पेज लिखने होगा इसके ऊपर, ठीक है।
तो गाइस बात करते हैं हम सेक्शन नंबर सी की। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है explain effect of substituent on reactivity and orientation of monosubstituted benzene compound toward electrophilic substitution reaction. तो ये फर्स्ट चैप्टर में ही है बेंजीन, जो बेंजीन पर इफेक्ट क्या होता है सब्सटीट्यूएंट का, उसकी रिएक्टिविटी पे और उसके ओरिएंटेशन पे क्या इफेक्ट पड़ता है वो आपको पूरा बताना है, ठीक है। एंड सेकंड क्वेश्चन ये भी फर्स्ट यूनिट में से ही है, write about analytical, synthetic and other evidence in the derivation of structure of benzene. तो इस बेंजीन में जो बेंजीन मतलब कैसे फॉर्म हुआ, उसका आइसोलेट किसने करा, पूरा एनालिटिकल एविडेंस देना है, फिर उसका सिंथेटिक एविडेंस देना और कुछ अलग एविडेंस भी देने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें discuss basicity, basicity of amines and effect of substituent on basicity of amines. तो आपने एनिलीन पढ़ा होगा एमाइंस में, तो उसका आपको बेसिसिटी ऑफ एमाइन पर क्या इफेक्ट पड़ता है सब्सटीट्यूएंट का, वही बताना है। एंड नेक्स्ट है write a detail note on iodine value. तो गाइस आयोडीन वैल्यू आपने पढ़ा होगा फैट एंड ऑयल वाले चैप्टर में ही, इसमें मेनली सिक्स वैल्यूज़ हैं, तो आपको मैं इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। फर्स्ट तो इंपॉर्टेंट है आयोडीन वैल्यू, सेकंड है सैपोनिफिकेशन वैल्यू, एंड थर्ड है जो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है वो है एसिड वैल्यू। गाइस इन तीनों को आपको पूरा पूरा पढ़ कर जाना है, इनका डिटर्मिनेशन, प्रिंसिपल, प्रोसीजर सब, ठीक है। एंड नेक्स्ट है इसमें discuss the Haworth synthesis of anthracene and phenanthrene. देखिए मैं ऊपर बात कर रहा था एंथ्रासीन और फेनेंथ्रीन की, देखिए आ गया ये क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको मतलब पूरा पढ़ना है और हावर्थ सिंथेसिस तो पक्की पढ़नी ही है। एंड नेक्स्ट है इसमें illustrate in detail about Baeyer strain theory with it limitation. क्योंकि लास्ट वाले चैप्टर में दो या तीन थ्योरी हैं, तो बेयर स्ट्रेन थ्योरी उनमें सबसे मस्ट है। बेयर स्ट्रेन थ्योरी को आप बिल्कुल रट के ही जाए मेरी माने तो, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें what do you mean by fat, oil and waxes, discuss the chemical reaction of fat, oil and waxes. तो गाइस आपने पढ़ा होगा, ये तो जनरल क्वेश्चन है फैट एंड ऑयल, जो आपने थर्ड यूनिट शुरू होते ही पढ़ा होगा। फिर इसकी केमिकल रिएक्शन बता देनी है आपको, थोड़ा सात नंबर में थोड़ा डिस्क्राइब भी कर देना है, जैसे ड्राइंग के बारे में, रेंसिडिफिकेशन के बारे में, हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोजिनोलाइसिस, हाइड्रोजिनेशन, सब के बारे में। तो दोस्तों ये था पेपर प्रीवियस ईयर का pharmaceutical organic chemistry का, और आपको इसका पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम पेज पर। तो ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो जाएं, और अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।